नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। दोस्तों आज के इस video में एक बहुत ही पॉपुलर दवा है जो कि है montelukast sodium and levocetirizine hydrochloride tablet. ये जो टैबलेट है, इस टैबलेट के बारे में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। ये दवा आखिरकार है क्या, कैसे काम करती है, मेडिकल स्टोर पे किस नाम से मिलती है, किन किन समस्याओं में इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे कैसे और कितना डोज लेना रहता है, इसके साइड इफेक्ट क्या कुछ आते हैं, पूरी जानकारी मिलेगी, इसलिए video को पूरा अंत तक जरूर देखें। साथ ही अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार जरूर दिखाएं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं कि ये जो montelukast sodium and levocetirizine hydrochloride tablet है, ये मेडिकल स्टोर पे आपको किस नाम से मिल जाती है। तो दोस्तों अगर हम बात करें इसके पॉपुलर ब्रांड्स नेम की, तो montek lc tablet इसकी आती है जो कि मिल जाती है। इसमें लीवोसेट्रिजिन 5 mg रहता है और montelukast 10 mg रहता है। इसके अलावा montair lc tablet के नाम से मिल जाती है, लीकॉप एम टैबलेट के नाम से भी ये आपको मिल जाती है। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं ये जो montelukast और levocetirizine है, ये दोनों दवाइयां आखिरकार क्या हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसके अंदर जो montelukast पड़ी हुई है ये बेसिकली ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट है और ये आपके एयरवे में अगर सूजन आ जाती है तो उसको कम करने का काम करती है। इसके अलावा बात करें levocetirizine की, तो ये एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन है जो कि एलर्जी के जो है लक्षणों को कम करने का काम करती है, वो अभी आगे हम डिस्कस करेंगे। अब हम video में आगे की तरफ बढ़ते हैं और फटाफट बात कर लेते हैं ये जो टैबलेट है इसका उपयोग आखिरकार किन किन समस्याओं को ठीक करने के लिए डॉक्टर करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस दवाई का जो मुख्य उपयोग है वो यही है, अगर कोई पेशेंट है जिसको एलर्जी के लक्षण हो तो वहां पर इसको दिया जाता है, जैसे कि नाक बहुत ज्यादा बह रही हो, नाक रूंध गई हो, इसके अलावा बहुत ज्यादा छींकें आ रही हो, खुजली चल रही हो, आंखों से पानी जो है आ रहा हो पेशेंट के, इसके अलावा कंजेशन और स्टिफनेस की समस्या हो, तो वहां पर इस दवा को दिया जाता है। यह दवा काफी बेहतर तरीके से काम करती है। इसके अलावा दोस्तों अगर मान लीजिए कोई पेशेंट है जिसके एयरवेज में यानी कि श्वास नली में किसी प्रकार की सूजन देखने को मिलती है तो वहां पर इस दवा को दिया जाता है, जिससे पेशेंट आसानी से सांस ले पाता है। इसके अलावा दोस्तों कुछ प्रकार की ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स में भी इस दवा को दिया जाता है, जैसे कि एलर्जिक अस्थमा हो गया तो वहां पर इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों साइनुसाइटिस में भी इसका उपयोग होता है। गले से रिलेटेड अगर किसी प्रकार की पेशेंट को समस्या है तो वहां पर भी इसका उपयोग करते हैं। ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी अगर आ रही है पेशेंट को, इसके अलावा स्किन में किसी प्रकार की प्रॉब्लम है जैसे कि सूजन है, खुजली चल रही है, तो वहां पर भी इस दवा को दिया जाता है। तो दोस्तों यही इस दवा के उपयोग हैं जो कि एलर्जी के लक्षणों को कम करने के लिए इस दवा को दिया जाता है। उम्मीद करते हैं आप बेहतर तरीके से समझ गए होंगे। दोस्तों हो सकता है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से किसी दूसरी कंडीशन में भी आपको ये दवा दें।
अब हम video में आगे की तरफ बढ़ते हैं और फटाफट बात कर लेते हैं इस दवा को कैसे लेना रहता है और कितना डोज जो है पेशेंट को दिया जाता है। तो इस दवा को आप खाना खाने से पहले या फिर खाना खाने के बाद उपयोग कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, इस टैबलेट को दिन में एक ही बार लेना रहता है, वो भी रात में सोने से पहले। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो साइड इफेक्ट में आपके नोजिया की समस्या होना, मतली जैसा फीलिंग आना, इसके अलावा दोस्तों जो है डायरिया की समस्या होना, मुंह में सूखापन आना, थकान लगना, आपके हाथ पैरों में दर्द होना, इसके अलावा सर में भी दर्द हो सकता है, स्किन पे आपके रैशेस वगैरह दिखाई दे सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो है उल्टियां भी हो सकती हैं। ये इस दवाई के मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट हैं। कोई भी साइड इफेक्ट दिखाई दे तो इस दवा को फर्दर उपयोग ना करें, साथ ही साथ आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। तो दोस्तों यही था आज का video montelukast and levocetirizine tablet के बारे में। उम्मीद करते हैं video आपको अच्छा लगा होगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले video में। सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही नॉलेजेबल video देखने के लिए अपने YouTube channel simple pharmacy study को। जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।